नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए एमपी बोर्ड कक्षा 12 हिंदी विषय के अंतर्गत रघुवीर सहाय का परिचय लेकर आया हूँ। ठीक है, तो परीक्षा में प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है कि मान लीजिएगा रघुवीर सहाय का परिचय निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर दीजिए। तो बिंदु क्या हो सकते हैं? दो रचनाएं, भाषा, शैली और साहित्य में स्थान। तो चलो फिर हम शुरू करते हैं। तो आप सबसे पहले क्या करोगे, कॉपी में ब्लैक पेन से उत्तर लिखोगे। ठीक, उत्तर लिखने के बाद उसके सामने लिख देंगे रघुवीर सहाय का परिचय, वो भी काले पेन से ही लिखेंगे। ठीक, इतना लिखने के बाद फिर काले पेन से एक हेडिंग डालेंगे, दो रचनाएं, उसके अंतर अंतर्गत हम लिखेंगे एक समय था लोग भूल गए, यानी रघुवीर सहाय की आपको जो रचनाएं याद हों वो कोई दो लिख दीजिएगा। जरूरी नहीं कि जो मैंने लिखी वही लिखें, आपको जो भी कोई दो रचनाएं याद हों। तो दो रचनाएं लिखने के बाद फिर हम हेडिंग डालते हैं भाषा की। भाषा में लिखेंगे रघुवीर सहाय ने साहित्यिक खड़ी बोली भाषा का प्रयोग किया है। उनकी भाषा सरल, साफ सुथरी एवं सदी हुई है। इनकी भाषा शहरी होते हुए भी सहज है। सहाय जी आधुनिक काव्य भाषा के मुहावरों का प्रयोग करने में चतुर हैं। ठीक, तो ये हो गई भाषा। फिर उसके बाद हम लिखेंगे शैली। शैली की हेडिंग काले पेन से डालने के बाद नीले पेन से लिखेंगे रघुवीर सहाय ने अपनी रचनाओं में विषय के अनुरूप शैली का प्रयोग किया है, लेकिन उन्होंने व्यंग्यात्मक शैली को विशेष स्थान दिया है। फिर आगे हम लिख हेडिंग डालेंगे काले पेन से ही साहित्य में स्थान, उसके अंतर्गत लिखेंगे रघुवीर सहाय का हिंदी जगत में विशेष स्थान है। वे पेशे से पत्रकार थे, इसलिए उनकी रचनाओं में पत्रकारिता के तेवर और अखबारी अनुभव साफ दिखाई देते हैं। वे सिर्फ पत्रकार ही नहीं, एक कुशल कथाकार और कवि भी थे। उन्होंने देश में फैली हुई बुराइयों को सबके सामने रखा। ऐसे रचनाकार को सदैव याद किया जाएगा। तो ये हो गया आपका रघुवीर सहाय का परिचय समाप्त। ठीक, अगर इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा। और इसी तरह के आपको सरल भाषा में कोई विषय वस्तु या कंटेंट चाहिए तो उसके लिए भी कमेंट करके हमें सूचित कर सकते हैं। मैं कोशिश प्रयास ही कर सकता हूं कि मैं आपके लिए उपलब्ध करा सकूं। तो अगर इस तरह से आप सही सरल भाषा में और शुद्ध लिखेंगे तो निश्चित तौर में आपको पूरे में पूरे अंक मिलेंगे। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।